हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर आज एक इम्पोर्टेंट, मोस्ट इम्पोर्टेंट अपडेट जो है यहाँ पर आई है। तो बहुत दिनों से वेट कर रहे थे, बहुत सारे जो सब्सक्राइबर्स हैं यहाँ पर, स्टूडेंट्स हैं, वो वेट कर रहे थे एंट्रेंस एग्ज़ाम्स का। तो दोस्तों यहाँ पर एक एंट्रेंस एग्ज़ाम यहाँ पर आ चुका है, तो उसके अभी फॉर्म फिल होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर, कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर में प्रवेश को 15 मई तक करें आवेदन। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं आपको सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा, कितनी फ़ीस है, कब होगा, ठीक है, अगर बताया होगा प्रोस्पेक्टस में वो मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, कितनी फ़ीस लगेगी और किन किन जो है स्ट्रीम्स में आप कर सकते हो अप्लाई, ठीक है। तो चलिए इसको देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको वो पीडीएफ दिखाता हूँ, ठीक है, ऑफिशियल जो है। तो कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर में 2020-21 के चलने वाले सत्र की होने वाली स्नातक और स्नातकोत्तर कक्षाओं की पढ़ाई को लेकर विश्वविद्यालय ने शेड्यूल जो है जारी कर दिया है। विश्वविद्यालय में विभिन्न कोर्सेज को लेकर ऑनलाइन प्रोस्पेक्टस प्रक्रिया शुरू कर दी है। 15 मई तक विद्यार्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। विश्वविद्यालय ने यह भी संकेत दिए हैं कि शेड्यूल में फेरबदल भी हो सकता है। विश्वविद्यालय का नया सत्र 4 अगस्त से शुरू होगा। विश्वविद्यालय की ओर से जारी किए गए शेड्यूल में veterinary college, BBSc and AH और बीएससी ऑनर्स की लिखित परीक्षा 13 जून, तो ये मैं आपको उधर बताता हूँ, वहाँ पे बिल्कुल आपको अच्छे से दिखेगा, यहाँ पर भी देख लेते हैं। तो 13 जून को और मास्टर्स कार्यों कार्यक्रमों की 21 जून को होगी। बीबीएससी एंड एएच और बीएससी ऑनर्स में जनरल व सेल्फ फाइनेंसिंग श्रेणी के छात्रों की काउंसलिंग जुलाई और अन्य श्रेणियों की 10 जुलाई को होगी। बीटेक फूड टेक्नोलॉजी की काउंसलिंग 13 जुलाई, बीएससी फिजिकल साइंस और बीएससी लाइफ साइंस की 14 जुलाई, बीसीसी ऑनर्स कम्युनिटी साइंस की 15 जुलाई, एमएससी एग्रीकल्चर की 16 जुलाई, एमबीएससी की एमबीएससी की 18 जुलाई और डॉक्ट कार्यक्रमों के लिए 27 अगस्त की काउंसलिंग होगी। विभिन्न कक्षाओं के लिए वॉक इन इंटरव्यू 19 अगस्त और 21 सितंबर को होंगे। कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर अशोक ने कहा कि तिथियों में बदलाव भी हो सकता है, ठीक है। तो चलिए अभी मैं आपको यहाँ पर ऑफिशियल जो है नोटिफिकेशन वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों ये नोटिफिकेशन आप यहाँ पर देख सकते हो, प्रोस्पेक्टस यहाँ पर, और ये आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर भी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो entrance test based admissions two thousand twenty to twenty one, ठीक है। तो इन कोर्सेज में आप देख लो, ये कोर्सेज प्रोग्राम्स हैं यहाँ पर, ठीक है। और आगे ये प्रोस्पेक्टस है, कितने पेजेस हैं इसमें, 73 पेजेस का ये प्रोस्पेक्टस है, मैं आपको बताता हूँ पूरा। और तो ये है दोस्तों। तो दोस्तों पहले सबसे पहले यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई है एप्लीकेशन फ़ी की। तो जनरल ओबीसी के लिए दो हज़ार रुपये यहाँ पर फ़ीस रखी गई है। S C S T person with benchmark disability पंद्रह सौ रुपये इनकी फ़ीस है। Additional fees for self financing seat दो हज़ार रुपये if applicable in opt in the application form, ठीक है। Non H P bonafide candidates के लिए जिनके पास एच पी का बोनाफाइड नहीं है उनके लिए चार हज़ार, दो हज़ार प्लस दो हज़ार यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। और N R I O C I foreign nationals के लिए आप सोलह से अठारह पेज देखेंगे, ठीक है। तो कहाँ से आपको अप्लाई करना है? आपको अप्लाई करना है ये जो वेबसाइट दी गई है hill agric dot A C dot in, ठीक है, ये वेबसाइट यहाँ पे रहेगी। लास्ट डेट क्या रहेगी दोस्तों? लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो पंद्रह पाँच दो हज़ार बीस यानी कि पंद्रह मई दो हज़ार बीस इसकी लास्ट डेट जो है रखी गई है, ठीक है। और ऑफलाइन के लिए पंद्रह सात दो हज़ार बीस इनके लिए, ठीक है। और डेट ऑफ एंट्रेंस टेस्ट की अगर हम डेट देखें तो ये जो है B V V S C and A H and B S C honours agriculture programmes के लिए तेरह छः दो हज़ार बीस यानी कि तेरह जून को ये एंट्रेंस एग्ज़ाम यहाँ पर डेट जो है यहाँ पर दी गई है, ठीक है। और M S C agriculture M B S C के लिए इक्कीस जून 2020 यानी कि ये जो है एम एस सी एग्रीकल्चर और एम बी एस सी ये जो है 21 जून को एंट्रेंस एग्ज़ाम यहाँ पर होगा फ़िलहाल के लिए, ठीक है। और इसमें चेंजेस हो सकते हैं बट फ़िलहाल यही डेट इन्होंने यहाँ पर बताई है, ठीक है। और ये देख सकते हो आप प्रोग्राम कौन-कौन से हैं, V V S C and A H and B S C honours agriculture के लिए सेंटर है यहाँ पर चंबा, हमीरपुर, मंडी, नूरपुर, पालमपुर, रामपुर, सोलन एंड ऊना, ठीक है। और मास्टर्स के जितने भी प्रोग्राम हैं, ठीक है, उनके लिए सेंटर एक ही रहेगा पालमपुर, ठीक है दोस्तों। और venue, date and time for the counselling and original documents, तो ये यूनिवर्सिटी ऑडिटोरियम यानी कि पालमपुर में ही होगा, ठीक है। जो काउंसलिंग होगी सब कुछ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे आपके चेक होंगे। तो डेट्स यहाँ पर दी गई हैं कब क्या होगा, ठीक है। V V S C and A H and B S C honours agriculture के लिए यहाँ पर दो डेट्स दी गई हैं, नौ सात दो हज़ार बीस for general and S F S category के लिए और दस सात यानी कि दस जुलाई के लिए ऑल अदर कैटेगरी, जितनी भी कैटेगरी आती हैं जनरल और S F S F S category के अलावा उनके लिए होगा ये, ठीक है। और एम एस सी एग्रीकल्चर के लिए सत्रह जुलाई और एम बी एस सी के लिए अठारह जुलाई, ठीक है। और वेन्यू रहेगा यूनिवर्सिटी ऑडिटोरियम। तो आगे देख लेते हैं यहाँ पर तो आपको अप्लाई मैंने बता दिया कि कैसे आपको अप्लाई करना है। Hill agric dot A C dot in ये यहाँ पर वेबसाइट दी गई है, यहाँ से आपको ये अप्लाई करना है, ठीक है। और जो अदर्स जितने भी एंट्रेंस एग्ज़ाम्स हैं, मुझे लगता है कि उनका भी, उनके भी जो फॉर्म हैं, एप्लीकेशन फॉर्म है, वो फिल हो जाएंगे और एग्ज़ाम वो करवा लेंगे बाद में, ठीक है। मुझे लग रहा है ऐसा कि आपके जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो उनके फॉर्म फिल हो जाएंगे अभी। तो अभी देखते हैं नेक्स्ट अपडेट कब आती है। अभी HPU के रहेंगे, फिर उसके बाद बहुत सारे हैं, ठीक है। तो ये फ़ीस यहाँ पर दोस्तों रहेगी सभी कोर्सेज़ के लिए अलग-अलग यहाँ पर फ़ीस स्ट्रक्चर यहाँ पर जो है बताया गया है, ये आप देख सकते हो यहाँ पर। ट्यूशन फ़ी, रजिस्ट्रेशन फ़ीस सात सौ रुपये as and hostel rent charges shall not be charged from the foreign students, उनसे नहीं लिया जाएगा। मोड ऑफ एडमिशन जो आ, क्या मोड है इसका, तो ये रहेगा। सिलेक्ट सिलेक्ट लिस्ट है यूनिवर्सिटी की वहाँ से, और डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है चौबीस सात, office of the concern dean वहाँ पर होगा। वेटिंग लिस्ट है, फिर उसके बाद select select list foreign nationals NRI OCI के लिए है, waiting list foreign nationals NRI OC के लिए है। उसके बाद ये होगा, आप देख लो, फाइनल राउंड की काउंसलिंग होगी, मोपर मॉप राउंड काउंसलिंग होगी, ठीक है। ये भी पालमपुर में ही होगी, यूनिवर्सिटी में, ऑडिटोरियम में। और ये क्लासेस कब से होंगी, तो ये है BSc honours agriculture and master programme की चार आठ दो हज़ार बीस, यानी कि चार अगस्त से, और BVSc and AH programme की एक नौ दो हज़ार बीस से, ठीक है। तो ये आप देख लो यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। वीडियो को पूरा देखोगे तभी आपको पता चल पाएगा, अगर स्किप करके देखो करके देखोगे तब आपको पता नहीं चल पाएगा दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर इंक्वायरी के लिए कॉन्टैक्ट्स नंबर दिए गए हैं, ठीक है, ये आप यहाँ यहाँ पर देख सकते हो, इनके ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकते हो आप, ये दिए गए हैं ये यहाँ पर, ठीक है। ईमेल आईडी भी है और टाइम रहेगा दस से पाँच बजे के बीच आप इंक्वायरी भी कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। और आगे क्या है, आगे अच्छा, आगे एब्रीवेशंस यहाँ पे बताई गई हैं, और इसके आगे क्या है तो दोस्तों फ़ीस वगैरह सब कुछ आपको बता दी बता दिया है मैंने, डेट भी बता दी है। तो आप इसके हिसाब से अपना जो है जो भी यहाँ पर एंट्रेंस एग्ज़ाम फिल करना चाहते हैं वो फिल कर सकते हैं। अभी ये क्या है, अच्छा एनरोलमेंट, तो लास्ट डेट देख लो यहाँ पर, अच्छा फॉरेन वालों के लिए शायद ये।
तो सिलेक्शन क्राइटेरियन जो है इस तरह से होगा यहाँ पर। और आगे, हाँ आगे दिया गया है कि किस प्रोग्राम के लिए क्या आपको क्वालिफिकेशन चाहिए। तो B V S C and A H के लिए सब्जेक्ट आपके पास होने चाहिए। अ, एक मिनट यहाँ पर, अच्छा ठीक है, ये तो दूसरों के लिए है, जो जिन्होंने अभी ट्वेल्थ की है, यानी कि प्लस टू अभी पास हुए हैं होंगे उनके लिए होगी ये, ठीक है। ये वाले कोर्सेज, हाँ लिखा तो है बी वी एस सी, ठीक है। तो उनके सब्जेक्ट होने चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या biotechnology and English as a core subject. Minimum percentage आप देख सकते हो सभी की यहाँ पर दी गई है अलग अलग। B S C honours agriculture के लिए अलग है। मास्टर्स के लिए क्या कहा है इन्होंने, अच्छा ये मास्टर्स के लिए है। मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है आपकी other than in service candidate shall be C O C O G P A general O B C category fifty percent marks होने चाहिए। और आगे ये दी गई है दोस्तों एमएससी एग्रीकल्चर के लिए डिसिप्लिन और एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन आपकी क्या होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपने एमएससी एग्रीकल्चर में करनी हो तो आपके क्या क्या यहाँ पर क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ठीक है। या आपकी बीएससी ऑनर्स होनी चाहिए एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री। उसके बाद है बीएससी एग्रीकल्चर, ये आप देख लो सभी अलग अलग हैं सभी कोर्सेज के लिए, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों एक और बात की, इसका लिंक जो है आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड देख लूँगा अगर हो पाएगा तो। और टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको इसका लिंक जो है ये पीडीएफ जो है ये आपको मिल ही जाएगा, तो आप टेलीग्राम चैनल के ऊपर विजिट कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और अगर आप टेलीग्राम के ऊपर डायरेक्ट सर्च करोगे Bharatupdates तब भी वहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो ये दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक है। और वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको पता चल पाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये थी आज की इंपॉर्टेंट अपडेट। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.